नमस्कार दोस्तों, BPSC Concept Wallah channel में आपका स्वागत है। आज हम लोग Mains answer writing से रिलेटेड कुछ डिस्कस करेंगे। हमने जो वेबसाइट लॉन्च किया है उसमें आप लोग आंसर लिख रहे हैं, अपना आंसर अपलोड कर रहे हैं और कुछ लोग रिव्यू भी कर रहे हैं, हम लोग भी कुछ आंसर रिव्यू कर रहे हैं। और ये बड़ी खुशी हो रही है इस बात को देख के कि पहला दिन कुछ लोग आंसर लिखा था, बहुत टूटा फूटा भाषा में था, कंटेंट की कमी थी, लिखने का स्ट्रक्चर नहीं था, लेकिन वही पर्सन दो तीन चार दिन के बाद में अपना खुद इम्प्रूवमेंट कर पाया है और वो खुद बो, बो, बोल भी रहे हैं कई लोग कि हमको इससे फ़ायदा हुआ है। और हम लोग भी देख रहे हैं, कल मौर्य का मौर्य आर्ट वाला जो क्वेश्चन था बहुत लोगों ने लिखा था और इतना बेहतरीन लिखा था। तीन चार आंसर तो आप ग्रुप में जाकर देखेंगे वहाँ पे वेबसाइट पे, इतना बेहतरीन आंसर लिखा है कि हम देख के मतलब काफ़ी अच्छा लगा लगा कि ऐसे आप लोग आंसर लिखेंगे तो आप लोगों को आ, मतलब बीपीएससी में काफ़ी अच्छा मार्क्स मिलेगा। कुछ लोग बहुत अच्छा लिख रहे हैं। देखिए इस वेबसाइट का मेन मोटो है कि आप अपना आंसर तो अपलोड कर रहे हैं यहाँ जाके, साथ में अगर दस लोगों का आप यहाँ पे आंसर पहले से आपके अपलोड है या बाद में भी, तो आप उनको पढ़िए। जो भी आंसर आपको अच्छा लगता है ना उसको पढ़ लीजिए, वहाँ से जो आपको पॉइंट मिलता है अपने आंसर में आप नोट डाउन कर लीजिए अपने कॉपी में। अगर किसी का स्ट्रक्चर अच्छा लगता है आपको तो उसका स्ट्रक्चर सीख लीजिए, कोई फ्लो चार्ट अच्छा बनाया है वो सीख लीजिए। यही फ़ायदा है कि आप अपने आप तक डिपेंडेंट नहीं हैं, आप अपने आप के साथ साथ और दस कॉपी देख रहे हैं और दस कॉपी में जो अच्छाई आपको दिख रही है वो अपने में आप ले सकते हैं, सीख सकते हैं। यही सबसे बड़ा इसका फ़ायदा और यही यही सब चीज़ों से आप फ़ायदा उठा सकते हैं। तो आपको सिर्फ दो काम करना है, एक तो answer writing कंटिन्यू रखिए, दूसरा बाकी लोगों का कॉपी भी देखिए, जो अच्छा लगे उसी का देखिए, जो आपसे बुरा लिखता है उसका आप कॉपी मत देखिए, जो अच्छा हो उसको देखिए और उसे सीखिए, ठीक है। लेकिन आप आंसर कंटिन्यू रखिए। आप लोग बहुत अच्छा लिख रहे हैं, कुछ लोग बहुत अच्छा लिख रहा है, लेकिन जो लोग अच्छा नहीं लिख पा रहा है उनका भी इम्प्रूवमेंट काफ़ी अच्छा हो रहा है। और विश्वास मानिए अगर एक महीना आप कंटिन्यू लिख लेंगे ना तो आप मेंस में काफ़ी हद तक आप समझदार हो जाएंगे कि कैसे आंसर लिखना होता है। चलिए आज हम डिस्कस करेंगे कि ये जो क्वेश्चन आज आया है I to you to वाला, इस क्वेश्चन को हम थोड़ा डिस्कस करेंगे कि कैसे लिखना है, क्योंकि लोगों को लिखने में थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रही है। तो आंसर कैसे लिखा जाता है और ख़ासकर I R के आंसर में कौन कौन डायमेंशन को हम ज़्यादा फोकस में रखते हैं, तो हम देखेंगे कि इस प्रश्न को कैसे लिखा जाएगा। एक दस से बारह पंद्रह मिनट के सेशन होगा, इसमें हम सिर्फ आपको बताएंगे कि आंसर को आप कैसे लिखें। ये बिगनर के लिए ज़्यादा हेल्पफुल होगा। जिनको आइडिया है कुछ आंसर लिखने का उनके लिए भी हो सकता है, लेकिन बिगनर लोगों के लिए ज़्यादा होता है। देखिए सबसे बड़ा चीज़ होता है कि आंसर लिखने में आप क्वेश्चन को जितना ज़्यादा पार्ट में तोड़ सकते हैं ना, उतना आपके लिए आंसर लिखना आसान होता है। सबसे पहले क्वेश्चन पूछा है, हाल ही में गठित I to you to आधुनिक समस्या की समस्याओं का उनके समाधान के लिए एक समग्र कवरेज का वादा करता है। मतलब यह पूछ रहा है आई टू you to का जिक्र आया तो सबसे पहले आप इंट्रोडक्शन में लिखेंगे यह है क्या, ठीक है। उसके बाद हम बात करेंगे कि इसमें क्या क्या चीज़ें निहित है, तभी तो वादा कर रहा है, इसमें क्या पॉइंट है जो कि इस एग्रीमेंट में कहा गया है। दूसरा पॉइंट हो गया। तीसरा है कि आप इससे कहाँ तक सहमत हैं। आप मतलब आपका मत यहाँ पे नहीं पूछा जा रहा है, आप इन द सेंस भारत, इस एग्रीमेंट में भारत कहाँ तक सहमत है और आप उस पक्ष को कितना पॉजिटिवली रख रहे हैं, ये पूछा जा रहा है। तीसरा ये पक्ष हो गया। और चौथा पक्ष हो गया उसमें शामिल चुनौतियाँ क्या है, उस चुनौतियाँ को लिखना है, चुनौतियों को लिखना है। और जब भी आप चुनौतियों को लिखते हैं तो समाधान पूछा जाए या नहीं पूछा जाए, लास्ट में आप थोड़ा सा समाधान का भी जिक्र कर देंगे। अब देखिए यहाँ तक तीन चार पार्ट में हमने तोड़ लिया, लेकिन उसको स्ट्रक्चर वे में अगर हम कहें तो I two U two question को हम ऐसे लिखेंगे, I to you to क्या है संक्षेप में इसकी भूमिका लिखेंगे। पहले इंट्रोडक्शन में हमारा होगा आई टू you to को समझाते हुए हम उसका एक ब्रीफ एनालिसिस कर देंगे चार पाँच छः लाइन में कि एग्जामिनर अगर, अगर मेरा आंसर देखे तो समझ जाए कि आई टू you to क्या है और उसके बारे में हम क्या बताना चाह रहे हैं। दूसरे पार्ट में हम आएंगे तो हम उससे में लिखेंगे आई टू you to से उम्मीद क्या है। एक तो उम्मीद होगा भारत, एक तो उम्मीद होगा कि इस ऑर्गेनाइजेशन से दुनिया को क्या उम्मीद है, मतलब चारों जो देश हैं और उनकी क्या उम्मीद है, और स्पेसिफिक हम बात भारत की भी करेंगे कि इससे भारत को क्या उम्मीद है, ठीक है। तीसरे पॉइंट पे अगर हम बात करें तो वहाँ पे होगा आई टू you to जो है उसकी मुख्य चुनौतियाँ क्या है, जो क्वेश्चन में हमें दिखा हुआ है, लिखा हुआ है, स्पष्ट रूप से दिख रहा है। तो इसकी चुनौतियाँ क्या है कि ऑर्गेनाइजेशन तो बना लिए हम, लेकिन इसके बीच में क्या क्या चैलेंजेज आएंगी हम उसका भी जिक्र करेंगे। और जब चैलेंजेज की बात होगी तो उसके बाद हम, हम उसको समाधान भी देंगे। समाधान हम नहीं, मतलब भारत के पक्ष की तरफ से आप भारत की दावेदारी यहाँ रख रहे हैं तो आप समाधान बताएंगे, यहाँ पे समाधान क्या क्या होगा। और इन चार सेक्शन को हम डील करेंगे और आपका लगभग आंसर भी चार पेज का ही होता है, चार साढ़े चार पेज का होता है। तो लगभग एक पोर्शन को आप एक पेज में लिखेंगे तो आपका आंसर आराम से हो जाएगा। इसीलिए आप सबसे पहले अगर आपको आंसर क्वेश्चन मिले उसको जितना ज़्यादा पार्ट में तोड़ देंगे वो उतना आसान हो। जैसे कल का क्वेश्चन था पीपीपी मॉडल पे, उस क्वेश्चन को आप तोड़िएगा तो सिर्फ दो पार्ट में टूटेगा। तो दो पार्ट में जो आंसर टूटता है ना वो थोड़ा सा लिखना वहाँ पे मुश्किल होता है क्योंकि वहाँ पे कंटेंट की आपको ज़्यादा ज़रूरत होती है। लेकिन यह क्वेश्चन में आसानी होती है कि यह क्वेश्चन चार पार्ट में टूट गया तो आपको लिखने पे यहाँ पे थोड़ा आस, जो क्वेश्चन ज़्यादा पार्ट में टूटता है वो लिखने में आसानी होती है, तो ये थोड़ा सा आप ध्यान देंगे। चलिए हम थोड़ा सा देख लेते हैं अब I to you to क्या है, इसकी इंट्रोडक्शन को हम, इसके इंट्रोडक्शन को हम कैसे लिखेंगे। सबसे पहले तो आपको ये चीज़ पता होना चाहिए कि I to you to है क्या। आई की बात करें, आई टू का मतलब होता है इंडिया और इजराइल, और you to का मतलब होता है यूएई और यूएसए। ठीक है, ये तो पता ही होगा सबको। अब हम ऐसा ही इसको बोल सकते हैं क्या कि चारों देशों के मिलकर जो बनाया गया संगठन है वही आई टू you to है। और आपने प्रीलिम्स में पढ़ा होगा कि इसका पहला समिट हुआ है। हमने करंट अफेयर में आपको पढ़ाया था कि पहला समिट I to you to का हुआ है जो वर्चुअली रूप से हुआ है। ठीक है, तो देखिए यहाँ से बीपीएससी मेंस में क्वेश्चन पूछने की आ, मतलब जो क्वेश्चन पूछने की यहाँ से चांस है ज़्यादा हो जाता है, क्योंकि पहला बार समिट बना है, भारत उसमें पार्टिसिपेट किया और पहला समिट हुआ, और पहला जो समिट हुआ इसका ये वर्चुअली हुआ है, किसी कंट्री के द्वारा नहीं हुआ है, मतलब जाके नहीं हुआ है, वर्चुअली हुआ है। आप इसको याद रखेंगे। ठीक है, अगर हम इसमें एक और पॉइंट की बात करें तो इसको मिडिल ईस्ट का क्वाड कहा जाता है या वेस्ट एशिया का क्वाड कहा जाता है। क्वाड में भी चार देश हैं, इसमें भी चार देश हैं, तो इसको मिडिल ईस्ट, मिडिल ईस्ट का क्वाड कहा जाता है या वेस्ट एशिया का क्वाड कहा जाता है, ये दोनों कहा जाता है। तो क्या हम इसको भूमिका में ऐसे लिख सकते हैं क्या कि इंडिया, इजराइल, यूएसए और यूएई चारों देशों के साथ बन के मिला बनाया गया एक संगठन आई टू you to बना है, जो अभी हाल ही में इसका पहला वर्चुअल समिट कराया गया है, जो शायद जुलाई में हुआ है, लगभग चौदह जुलाई को हुआ है, डेट वगैरह की ज़रूरत नहीं है। हाल ही में जुलाई में इसका पहला समिट कराया गया है, जिसमें जिसको हम मिडिल ईस्ट का क्वाड या वेस्ट एशिया का क्वाड कहते हैं। ठीक है, ये बस इंट्रो हुआ हो गया, और इस इंट्रो से पता चल रहा है कि पहली बार बन रहा है, कौन से देश हैं और इसको एक किस दर्जे से हम आ, मा, मतलब देख रहे हैं, ये पता चल गया। तो आपको इंट्रो में यही दो तीन फैक्ट के ध्यान देना होता है कि दो तीन चार लाइन में ही हम उसके बारे में सारा कुछ बता दें। तो अगर आप हम फिर से इसको बताएं इंट्रो लिखने का तरीका, तो आप इसमें लिख सकते हैं कि आई टू you to चार देशों का एक संगठन है जिसमें भारत, इजराइल, यूएसए और यूएई शामिल हैं। इसे हम मिडिल ईस्ट एशिया का मिडिल ईस्ट का क्वाड या वेस्ट एशिया का क्वाड भी कहा जा रहा है इसे। साथ में इसका पहला वर्चुअल समिट अभी जुलाई में हुआ है, जिसमें कुछ चारों देशों का अपना आर्थिक हित है, महत्व जिस पे कुछ काम करके हम इसको आगे, इस ऑर्गेनाइजेशन को आगे बढ़ा सकते हैं वगैरह वगैरह बातें। बस इतने लिख के आप इंट्रो को ख़त्म कर सकते हैं। ठीक है, देखिए इससे क्या होगा, एग्जामिनर अगर पढ़ेगा ना तो वो चीज़ों को समझ जाएगा कि लड़का को समझ है कि वर्चुअली समिट पहला कब हुआ है, कैसे हुआ है, सब लिख ही दिया है। इंट्रो में इतना ही होना चाहिए, ज़्यादा डिटेल में इंट्रो होना भी नहीं चाहिए, पाँच से छः लाइन में इंट्रो ख़त्म। अब चलिए आपका इंट्रो तो हो गया, अब आपको और लिखने का मन करे कि ये I to you to बनता क्यों है, तो थोड़ा सा आप यहाँ पे अब्राहम एकॉर्ड की चर्चा कर सकते हैं, जो 2020 में अब्राहम एकॉर्ड आया था। तो अब्राहम एकॉर्ड की सफलता के बाद इसको आई टू you to को बनाया गया है। देखिए अब अब्राहम एकॉर्ड में आपको मन करे, इच्छा हो, पॉलिटिकल I R में आपको इंटरेस्ट हो, तो आप जाके देख लेंगे अब्राहम एकॉर्ड में क्या है। यूएसए के अंदर में बना है, इसराइल, बहरीन और यूएई तीन देश हैं। यूएसए के अध्यक्षता में तीनों देश अपना एक अब्राहम एकॉर्ड करते हैं और देखा गया कि इसके बाद से ही सारे देशों के बीच में आपसी संबंध काफ़ी अच्छा हो गया। तो वहाँ से थोड़ा सा अपना सीखते हुए ये आई टू you to का गठन किया गया है। बाकी अब आप अब्राहम एकॉर्ड को नाम लेके छोड़ देंगे, बाकी डिटेल में इसमें लिखने की ज़रूरत है नहीं, है नहीं। अगर आपको पर्सनली इच्छा है तो वहाँ पे जाके आप पढ़ सकते हैं। ठीक है, भूमिका तो हो गई। अब चलिए हम थोड़ा सा देख लेते हैं, देख लेते हैं कि आई टू you to से उम्मीद क्या है और भारत को उम्मीद क्या है। तो बेसिकली कुछ इंपॉर्टेंट सेक्टर हैं जिसको डील करता है आई टू you to. देखिए कोई भी ऑर्गेनाइजेशन होता है तो वहाँ पे कुछ टॉपिक होता है कि इस पे हम काम करेंगे, तो इसमें भी कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसमें पहला है खाद्य सुरक्षा, फूड सिक्योरिटी पे बात हुआ है और इसमें कहा गया है कि फूड सिक्योरिटी के बारे में हम चारों देश आपस में एक दूसरे को सहयोग करेंगे। इस पॉइंट को लिखते हुए आप भारत का एक पक्ष जरूर लिखेंगे कि अभी एक फूड सिक्योरिटी, खाद्य सुरक्षा और पोषण, फूड सिक्योरिटी एंड न्यूट्रिशन का एक रिपोर्ट आया था 2020 का। इसमें कहा गया है कि भारत में 14% लोग कुपोषित हैं। लोग नहीं बल्कि मतलब बच्चे कहिए, 14% बच्चे जो हैं कुपोषित हैं। तो इस देखिए इस रिपोर्ट को आप यहाँ पे ज़रूर डाल देंगे, इससे क्या होगा आपका आंसर थोड़ा अच्छा हो जाएगा। तो खाद्य सुरक्षा वाला इशू हम लिख दिए, पहला पॉइंट इसमें खाद्य सुरक्षा। दूसरा पॉइंट है इसमें टेक्नोलॉजी। टेक्नोलॉजी की अगर हम बात करें तो टेक्नोलॉजी के बारे में हम बात करेंगे कि इजराइल जो कंट्री है इसको, इसको हम स्टार्टअप नेशन के रूप में जानते हैं और भारत की जो इकोनॉमी है अभी उतना रोजगार पैदा नहीं कर पा रही है जितना भारत को पैदा करना चाहिए। और भारत की जो जनसंख्या है इस लिहाज से भारत में बेरोजगारी बढ़, बढ़ रही है। तो इसका एक ही उपाय है कि भारत में स्टार्टअप हो और सरकार का भी योगदान है कि भारत में स्टार्टअप हो। लेकिन स्टार्टअप के लिए हमें क्या करना होगा, जो देश स्टार्टअप में बेहतरीन काम करे उसे हमें सीखना होगा। तो इजराइल बेहतरीन काम कर रहा है, इजराइल को हम स्टार्टअप नेशन के थ्रू जानते हैं, और टेक्नोलॉजी से हम टेक्नोलॉजी के एग्रीमेंट तो हम I T to में करेंगे तो हम कहीं ना कहीं स्टार्टअप की जो समझ होगी, वो पॉलिसी बनाने की बात हो या कोई टेक्नोलॉजी की बात हो, तो सारा कुछ हम इजराइल से ले सकते हैं, सीख सकते हैं ना। तो ये कहीं ना कहीं भारत के इकोनॉमी के लिए ये बेहतर होगा कि हम इजराइल से स्टार्टअप वाले टेक्नोलॉजी को सीख पाएँ। ठीक है, दूसरा अगर हम बात करें तो यूएई जो है, यूएई की बात करें तो यूएई पेट्रोलियम और गैस इसके पास है, लेकिन अब इसको भी पता चल गया है कि दुनिया में हम मतलब हम इसी पे सीमित नहीं रह सकते, हमको भी टेक्नोलॉजी पे आना चाहिए। तो ये भी इजराइल से टेक्नोलॉजी लेने के पक्ष में है। इसका मतलब है कि जो चारों देश हैं उसमें से भारत और यूएई इनको टेक्नोलॉजी चाहिए, और दो जो देश हैं इजराइल और यूएसए इनके पास टेक्नोलॉजी है। तो जिनके पास टेक्नोलॉजी है और जिनके पास टेक्नोलॉजी नहीं है, अगर, अगर इन चारों देशों का आपस में कोऑर्डिनेशन बनता है, ऑर्गेनाइजेशन बनता है, तो एक दूसरे के सहयोग करेंगे, जो कि कहीं ना कहीं ये अच्छी बात है। और भारत के लिए तो सबसे अच्छी बात है, भारत में स्टार्टअप के लिए अगर टेक्नोलॉजी आएगी, पॉलिसी आएगी, तो इसके साथ साथ भारत में एफडीआई भी आएगी। ठीक है, चलिए ये तो टेक्नोलॉजी वाला इशू हो गया, आप इसको भी लिख देंगे। पहला है फूड सिक्योरिटी, दूसरा है टेक्नोलॉजी, तीसरा की तीसरे की बात करें तो तीसरा है कनेक्टिविटी। कनेक्टिविटी की बात करें तो कनेक्टिविटी जब भी होगा तो कैसे होगा, या तो बाई रोड करेंगे, बाई एयर करेंगे, या बाई वाटर करेंगे, या किसी भी चीज़ का आप आप मानते हैं फोर जी का टेक्नोलॉजी कर दिए, फाइव जी की टेक्नोलॉजी पे काम करेंगे, कोई भी अगर कनेक्टिविटी आप बढ़ाएंगे उससे आपका ऑलरेडी ट्रेड बढ़ता है, और जब आपका ट्रेड बढ़ता है तो दोनों देशों के बीच में एक घनिष्ठता बढ़ती है, एक मित्रता बढ़ती है, और दोनों देशों में इकोनॉमी बढ़ता है। ठीक है, और दोनों देशों में जब इकोनॉमी बढ़ेगी तो कहीं ना कहीं एक आर्थिक, जब हम ग्लोबल मंच पे पहुंचेंगे तो हम एक दूसरे का समर्थन करने में मदद करेंगे। अब जैसे देखिए, भारत और अमेरिका के बीच में या भारत और इजराइल के बीच में, अमेरिका मान लेते हैं, आप ले लेते हैं एग्जाम्पल में, अमेरिका के साथ हमारा संबंध अच्छा हुआ। अगर अमेरिका के संबंध अच्छा होगा तो हमारा सिर्फ ट्रेड ही नहीं बढ़ेगा, हम उसको व्यापार करेंगे तो हमारा मतलब अगर हम उसको कुछ भी चीज़ यहाँ से हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो उससे हमको क्या मिलेगा, फॉरेन करेंसी मिलेगा। फॉरेन करेंसी मिलेगा तो हमको क्या, हम हमारा इकोनॉमी बेहतर होगा, हमारा ट्रेड बैलेंस जो है वो सही होगा, बैलेंस ऑफ जो जो हमारा जो हमारा इकोनॉमी डेफिसिट हो रहा है अभी वो हम बेहतर कर पाएंगे। साथ में दूसरा सबसे बड़ा इशू होगा कि हम यूनाइटेड नेशन के फ्रंट पे जब जाएंगे तो हम कहीं ना कहीं अमेरिका को वहाँ पे अपने साथ ले सकते हैं, वहाँ पे हम सपोर्ट में ले सकते हैं, क्योंकि हमारा ट्रेड इससे बेहतर हो सकता है। तो इसका I to you to का संबंध हम हमारा कहीं ना कहीं यूनाइटेड नेशन में भी रिफ्लेक्ट होगा। तो एक चीज़ का I R में रिलेशन दूसरे जगह बहुत अच्छे से होता है। अगर हम तीसरा बात करें, मानते हैं हमारी पाकिस्तान से लड़ाई हो गई या हमारी चाइना से लड़ाई हो गई, तो कहीं ना कहीं हम यहाँ भी अमेरिका का या इजराइल का सम, हेल्प ले सकते हैं, क्योंकि हमारा संबंध I to you to के मंच पे काफ़ी अच्छा रहा है, ठीक है ना। तो ये सारे फैक्टर होते हैं कि किसी ऑर्गेनाइजेशन में किसी देश के साथ हम जुड़ते हैं तो एक ही जगह फ़ायदा नहीं होता हमारा, उसका फ़ायदा बहुत जगह पे होता है। भारत की इकोनॉमी पे भी होती है, भारत के जो डेफिसिट हो रहा है इकोनॉमी उस पर जो उस पर भी होगा, फिर सिक्योरिटी वगैरह पे होगा। हालांकि एक सिक्योरिटी वाला जो पॉइंट है वो भी रखा गया है, देखिए ये भी एक पॉइंट है सिक्योरिटी वाला, इसमें भी आप इस चीज़ को लिख सकते हैं। एक दूसरे को हम सहयोग करेंगे। यहाँ पे आप पाकिस्तान चाइना वाला पॉलिसी, पाकिस्तान चाइना का इशू भी डाल सकते हैं। दूसरा हम यूनाइटेड नेशन वाला पॉइंट भी यहाँ पे डाल सकते हैं। ये ये तीन चार पॉइंट जो है वो यहाँ पे लिख सकते हैं। तो देखिए इसमें जो मेजर पार्ट पार्ट थे I T U to में कि यहाँ पे क्या क्या हम कर सकते हैं, तो एक एक तो था फूड सिक्योरिटी वाला, इसमें दो तीन चार पॉइंट आप लिख सकते हैं, इस रिपोर्ट को आप ज़रूर लिखेंगे। दूसरा टेक्नोलॉजी वाला इशू था, इजराइल से हम स्टार्टअप नेशन के रूप में इजराइल को जानते हैं, उससे हम मदद ले सकते हैं, ठीक है। तीसरा कनेक्टिविटी वाला इशू को आप लिख सकते हैं और चौथा सिक्योरिटी वाले को लिख सकते हैं। अगर हम चारों पॉइंट को चार चार लाइन भी लिखते हैं तो हमारा एक पेज से ज़्यादा आंसर हो जाएगा और इससे ज़्यादा बीपीएससी डिमांड कर ही नहीं रही आप कर ही नहीं रहा आपसे, तो आपका कहीं ना कहीं आंसर हो गया, ठीक है। तीसरा अगर हम बात करें कि इसकी चुनौती क्या है, तो कोई भी ऑर्गेनाइजेशन बनेगा तो इसकी कुछ चुनौती होगी। पहला चुनौती तो इसमें है कि गुट में बट जाएंगे। गुट में बटना, आप तो कह रहे हैं कि हम यूएसए और इजराइल के साथ गुट बना रहे हैं, ठीक है, कहीं कल होके रसिया चाइना मिलके और टर्की मिलके एक नया गुट बना लिया, तब आप क्या करिएगा। ये चुनौती है आपके पास कि एक गुट तो बना रहे हैं, लेकिन एक गुट बनाने में आपको ऐसे भी नहीं करना है कि आपका रसिया भी मित्र है और रसिया कई बार आपको सहयोग किया है, तो इस मित्र के ये ये जो चार जो, जो गुट बना है I to you to का, इससे ये नहीं होना चाहिए कि जो आपका जो पुराना मित्र है, जैसे रसिया आपका पुराना मित्र है, उससे आपके संबंधों पे असर पड़े। इस इस चीज़ को ध्यान देना ज़रूरी है। दूसरा बात, आप कहते हैं कि हम नैम के समर्थक हैं। नैम के समर्थक का मतलब क्या है?
हम किसी गुट में नहीं जाएंगे। तो हम किसी गुट में नहीं जाएंगे तो फिर I to you to बना क्यों रहे हैं? तो आप I to you to तो, तो बनाइए, आप उसमें उतना ही इन्वॉल्व रहिए जिससे आपको अपना फ़ायदा हो और कोई जो आपका मित्र है, जो आपके एलाई है, आपके दुश्मन ना बन जाए। इस चीज़ का ध्यान रखना, यह एक चुनौती आपके सामने आएगी। दूसरा अब बात कर सकते हैं, एक पोर्ट बना है अशदोद पोर्ट, ये अशदोद पोर्ट यह इजराइल का पोर्ट है। इसको बना कौन रहा है? चाइना बना रहा है। हम तो कह रहे थे कि चाइना और पाकिस्तान से लड़ाई होगा तो हम इजराइल और अमेरिका से मदद ले सकते हैं, लेकिन इजराइल का एक पोर्ट है अशदोद पोर्ट, उसको बना रहा है चाइना। तो आप ये नहीं कह सकते हैं कि चाइना से लड़ाई होगा तो इजराइल आप ही का समर्थन करेगा, क्योंकि चाइना का संबंध तो इजराइल से भी है, आपसे भी है। तो ज़रूरी है कि आपको सहयोग करेगा, ये तो पॉसिबल नहीं है। हो सकता है कर देगा, लेकिन एक पॉसिबिलिटी ये भी बनती है कि आपके समर्थन में नहीं जाए। तो कहीं ना कहीं हमारा जो संबंध होगा इजराइल से दोस्ताना संबंध होगा, और इसके वजह इसके साथ साथ हम चाइना से अपने संबंधों को ख़राब नहीं करेंगे। वो भी पर म्यूचुअल काम कर रहा है इजराइल में, हम भी इजराइल में काम करेंगे, दोनों म्यूचुअली होकर काम करेंगे। एक दूसरे एक दोस्ती के चक्कर में दूसरे से दोस्ती नहीं मोलना है। हमें चाइना से भी उतना ही नज़दीकी रखना है, उतना ही मित्रता रखना है, क्योंकि हमारा पड़ोसी है। और अगर चाइना से हमारा कहीं मतभेद होता है, कोई भी मतलब सीमा विवाद होता है, कुछ भी होगा, तो उसका सीधे इम्पैक्ट हमारे इकोनॉमी पे बैड इम्पैक्ट पड़ता है। इसीलिए हम इजराइल के समर्थन में तो रहें, अमेरिका के समर्थन में तो रहें, लेकिन कोई और चाइना, पाकिस्तान या रसिया वगैरह किसी भी देश के खिलाफ में नहीं जाएं। ये पहला ही पॉइंट का थोड़ा सा एक्सटेंशन था, ठीक है। अगर हम आगे और इसकी बात करें, एक है कि मिडिल ईस्ट में आप देखेंगे भारत की भूमिका बढ़ेगी थोड़ा। अब कैसे बढ़ेगी? आपने देखा होगा कि यूएई वगैरह में, सऊदी अरब में भारत के बहुत सारे लोग जाते हैं नौकरी करने। वहाँ से जब भारत के लोग वहाँ नौकरी करने जाते हैं तो वहाँ से फॉरेन करेंसी भारत में भेजते हैं, और जब फॉरेन करेंसी भारत में भेजते हैं तो हमारा फॉरेक्स रिजर्व बढ़ता है और हमारे इकोनॉमी के लिए वह बेहतर स्थिति पे काम करता है। अगर हमारा यूएई से संबंध अच्छा है तो यूएई में लगभग भारत के 25 लाख के आसपास लोग काम करते हैं। आप देखेंगे कि अगर यहाँ पे हमारा संबंध बढ़िया रहेगा तो जो लोग गल्फ कंट्री वगैरह में जाते हैं उनका सबसे बड़ा इशू क्या रहता है, वीज़ा का कानून बन जाता है, चाहे तरह तरह के कानून बनते रहता है। तो अगर ऐसा कुछ कानून बनेगा तो हम यूएई से हमारा संबंध अच्छा रहेगा तो हमको डिप्लोमेटिक रिलेशन बढ़िया करने में या बातचीत करने में आसानी होगी, क्योंकि हम I to you to के मंच पे यूएई से अच्छे संबंध बना पाए हैं। ये हमारा फ़ायदा हो गया। लेकिन चुनौती क्या होगी, सिर्फ लोग यूएई में तो नहीं जाता है ना, लोग सऊदी अरब में भी जाता है, ईरान में भी जाता है। तो हम यूएई के तो बेहतर मान रहे हैं, यूएई के चक्कर में ऐसा नहीं, यूएई के जो दुश्मन देश हैं, आप देखेंगे कि मिडिल ईस्ट में सब देशों का आपस में बनती नहीं है, तो यूएई को जिस देशों से नहीं बन रहा है, कहीं ना कहीं हमारा संबंध उस देशों के साथ खराब ना हो, ये भी एक मेजर पॉइंट है। हमको यूएई से संबंध तो सुधारना ही है, साथ में और देशों के साथ भी हमें उतना ही म्यूचुअली रिलेशनशिप बना के रखना है कि हमारा संबंध खराब नहीं हो, क्योंकि हम पेट्रोल पेट्रोलियम मिडिल ईस्ट के और देशों से भी लेते हैं, तो हमारा वहाँ भी संबंध खराब नहीं होना चाहिए। ये दो तीन चुनौतियाँ हैं। साथ में मिडिल ईस्ट में चीन की बढ़ती भूमिका, बढ़ चीन की भूमिका मिडिल ईस्ट में बहुत बढ़ बढ़ रही है और हम भी वहाँ तक पहुँच रहे हैं। तो हम दोनों आपस में एक परस्पर काम करें, एक मतलब दोनों में दुश्मनी नहीं होनी चाहिए, वो भी अपना काम करें, हम भी अपना काम करें। ये सब थोड़ा सा चैलेंजेस हैं यहाँ पे। ये सब तीन चार पॉइंट आप लिखेंगे तो आपका हो जाएगा काम। तीन चार पॉइंट को तीन तीन चार चार लाइन में लिखेंगे हो जाएगा। अब देखिए इतना कुछ हो गया, अब हम समाधान देंगे। समाधान क्या होना चाहिए? समाधान ये होना चाहिए कि हमने देख लिया कि चार पांच पॉइंट जो थे, टेक्नोलॉजी वाला, कनेक्टिविटी वाला, सिक्योरिटी वाला और एक था फूड सिक्योरिटी, चार इशू था मेजर जिसपे I to you to का एग्रीमेंट हुआ है। लेकिन कुछ चैलेंजेस हमने देखा। इसके बाद हमें इस मुकाम पे पहुंचते हैं कि भारत को अपने हित पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। अपन देखिए इंटरनेशनल रिलेशन में अपने हित पे ही ध्यान दिया जाता है, लेकिन इसको कहा नहीं जाता है, है ना। तो भारत को अपने हित पे ध्यान देना चाहिए और जो एजेंडा है, जो एजेंडा है चार पांच जो एजेंडा है, जैसे कि फूड फूड सिक्योरिटी वाला, टेक्नोलॉजी वाला, कनेक्टिविटी वाला, सिक्योरिटी वाला, ये सारे एजेंडा पर भारत को ज़्यादा काम करना चाहिए और एक मुखर होकर एजेंडा पे बात करना चाहिए। इससे फ़ायदा क्या होगा कि जब हम मानते हैं टेक्नोलॉजी की बात करेंगे, वहाँ पे उठाएंगे, तो वहाँ से एफडीआई आएगा भारत में। भारत एक सबसे बड़ा बाज़ार है और अमेरिका को बाज़ार चाहिए, इजराइल को बाज़ार चाहिए, इन दोनों के पास टेक्नोलॉजी है। और जब हम इसके एक टेक्नोलॉजी और कनेक्टिविटी एग्रीमेंट की बात करेंगे तो जब भी कोई ऐसा साइन होगा तो इन सारे कंट्री को चाहिए क्या, मार्केट चाहिए, और मार्केट है इंडिया के पास। जब इंडिया के पास ये सब कंपनियां आएंगी तब भारत के पास एफडीआई आएगा, और जब एफडीआई आता है तो उसमें क्या आता है, एक तो फॉरेन करेंसी आता है, और जब कंपनियां यहाँ बनेगी, एस्टेब्लिश होंगी कंपनियां, तब वो यहाँ पे आपको मिलेगा रोजगार।
और यह रोज़गार कहीं ना कहीं आपके इकोनॉमी को बूस्ट करता है। और यही तो हम चाह रहे थे कि भारत में कंपनियां आए बाहर से, भारत में विदेशी कंपनियां आए, विदेशी एफडीआई आए और भारत की जो गरीबी है, मतलब जो अनएम्प्लॉयमेंट है बहुत ज़्यादा बढ़ गया, उनको रोज़गार मिले और इसे भारत की इकोनॉमी को पुश किया जाए। ठीक है, तो भारत को एजेंडा पे अपना काम करना चाहिए। साथ में भारत को एक सक्रिय रूप में, मतलब भागीदारी के रूप में काम करना चाहिए। यहीं से आप पॉइंट यहाँ पे लिख सकते हैं। और सबसे ज़रूरी चीज़ हम यहाँ पे कहें तो इसमें लगभग चार से पाँच मेजर पॉइंट हैं, है ना। जैसे फूड सिक्योरिटी, कनेक्टिविटी वगैरह, टेक्नोलॉजी वगैरह है। तो हम एक चीज़ों के लिए आप देखते होंगे एक देश के साथ एग्रीमेंट करते हैं, लेकिन इस मंच के साथ हम चार पांच टॉपिक, चार पांच एजेंडा का एग्रीमेंट किए हैं। तो भारत को इस अवसर का लाभ उठाना चाहिए। भारत को, भारत के लिए बहुत बड़ा मतलब एक अवसर है। अगर लाभ उठा लिया तो टेक्नोलॉजी वगैरह पे काम भारत में अच्छी हो सकती है। तो सबसे दो दो पॉइंट इम्पोर्टेंट है यहाँ पे। पहला तो इम्पोर्टेंट है एजेंडा पे फोकस करें, और दूसरा इम्पोर्टेंट है कि भारत को इस अवसर का लाभ उठाना चाहिए। साथ में फिलिस्तीन का जो संकट है, इजराइल वगैरह है, वो तो है ही, उन, उन दोनों का आपस में संकट है, लेकिन भारत को थोड़ा सा दोनों में एक बैलेंस बनाना चाहिए कि फिलिस्तीन के साथ भी हमारा थोड़ा सा संबंध खराब ना हो। यह एक मंच प्रदान करता है जिसमें भारत मुखर होके इसका नेतृत्व करे, जैसे इसका नेतृत्व यूएसए करेगा। क्योंकि चारों देशों में अगर देखें तो सबसे ताकतवर यूएसए है। यूएसए इसका नेतृत्व करेगा तो कहा जा रहा है भारत को कि भारत यहाँ पे मुखर होकर सक्रियता के साथ आए आगे, और यह एक मंच प्रदान करता है जिसमें भारत कहीं ना कहीं अपनी लीडरशिप की भूमिका को दिखा पाए। और यह कहीं ना यहाँ पे अगर लीडरशिप की भूमिका निभाता है तो ये बाकी देश भी प्रभावित होंगे, जिसका इम्पैक्ट हमें आगे मिलेगा। जैसे यूएसए के साथ हम यूनाइटेड नेशन में इसका फ़ायदा ले सकते हैं, और इजराइल के साथ हम टेक्नोलॉजी में फ़ायदा ले सकते हैं, और यूएई के साथ हम मिडिल ईस्ट में इसका फ़ायदा ले सकते हैं। तो इस मंच का हम देखेंगे तो बहुत बड़ा अपना योगदान है। तो यही सब बातें थी और कुछ पॉइंट है, इन सबको आप लिखेंगे सारे। देखिए हमने हाईलाइट पॉइंट था उसी को एक्सप्लेन किया है, और वहीं तीन चार पॉइंट को अगर आप एक्सप्लेन करके तीन तीन चार चार लाइन में लिखेंगे तो आपका एक बेटर आंसर कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you. और यही फॉर्मेट आपके लिए, आप इसी फॉर्मेट में आंसर लिखेंगे तो आपके लिए अच्छा होगा। Thank you.